अस्सलाम वालेकुम जी। So this is the second part for getting started with Adobe products. कुछ चीज़ें जो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं और आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है, uh, तो वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करना पसंद करूँगा। uh, सबसे पहली चीज़ कि लास्ट लेसन में हम लोगों ने ये देखा था कि आप लोग जब अडोबी की products परचेज़ करते हैं अडोबी की वेबसाइट से, सो वहाँ पे हमने देखा कि आप लोग अपने लोकल बैंक का डेबिट कार्ड जिस पे मास्टर कार्ड या वीज़ा की स्टैंप हो, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। सो, अगर आपके पास पेयोनियर का कार्ड अवेलेबल है, आपका पेयोनियर का अकाउंट है, सो आप लोग पेयोनियर का कार्ड भी यूज़ कर सकते हैं to purchase subscription for Adobe products. तो अगर मैं इसको थोड़ा सा स्क्रॉल करूं, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि yes, this card will work to buy Adobe subscription. तो आप लोग पेयोनियर का कार्ड भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास पेयोनियर का कार्ड नहीं है तो जो आसान तरीका है, जो कि आप लोग सब आसानी से वो कार्ड बनवा सकते हैं जब आप एक कोई भी लोकल बैंक अकाउंट खुलवाते हैं पाकिस्तान में रहते हुए, सो आप उसका डेबिट कार्ड आसानी से यूज़ कर सकते हैं। सो वो एक आसान मेथड था जो कि सबके लिए फिजिबल है, लेकिन अगर आपके पास पेयोनियर का कार्ड है तो आप इस कार्ड को भी यूज़ कर सकते हैं। सेकंड चीज़ जो कि मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ वो है जी, जब आप अडोबी का अकाउंट क्रिएट करेंगे, सो अडोबी का अकाउंट क्रिएट करना that is totally free. Account create करने के बाद जो आप सब्सक्रिप्शन लेंगे अडोबी products के लिए, उस सब्सक्रिप्शन के लिए आप पे करेंगे। सो अडोबी अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको कोई पैसा अडोबी को नहीं देना। अब अडोबी का अकाउंट हम लोग क्यों क्रिएट करेंगे, that is very important. आप अडोबी की products को सब्सक्राइब करते हैं या नहीं करते, but it is compulsory for you to create an Adobe account. वो इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि हम लोग कोर्स के दरमियान में या कोर्स के आखिर में जाके हम एक अपना पोर्टफोलियो क्रिएट करने की कोशिश करेंगे on a Behance platform that is offered you by Adobe. So आपका अडोबी का अकाउंट बिहांस के लिए भी चलेगा, हमें बिहांस के लिए अलग से साइन अप नहीं करना पड़ेगा, बल्कि आपने जो अडोबी के लिए अकाउंट क्रिएट किया होगा हम उसको बिहांस के लॉगिन में जाके यूज़ कर सकते हैं। ठीक है जी, तो आपके लिए ज़रूरी है कि आपने अडोबी का अकाउंट ज़रूर क्रिएट करना है, that is totally free, और उसी अकाउंट को हम यूज़ करेंगे जब हम बिहांस के ऊपर अपना पोर्टफोलियो क्रिएट करेंगे, राइट। सो ये हमारे पास एक दो चीज़ें ये हो गई। इसके बाद अगर मैं थर्ड ऑप्शन पे आता हूँ, सो हमने एक और मेथड डिस्कस किया था कि अगर आप अडोबी की सब्सक्रिप्शन परचेज़ अभी नहीं करना चाहते या आप पे नहीं कर सकते, सो आप इस लिंक पे जाके डायरेक्ट अडोबी के products को डाउनलोड कर सकते हैं और उसको यूज़ कर सकते हैं।
लेकिन इसमें आपको मसला ये आएगा कि अगर आप अडोबी की प्रोडक्ट्स डाउनलोड करके यूज़ कर रहे होते हैं और साथ ही में आपने क्रिएटिव क्लाउड को इंस्टॉल किया हुआ है और यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आती है कि अडोबी इलस्ट्रेटर की अपडेट अवेलेबल है, सो आप बहुत एक्साइटेड हो जाते हैं कि वाओ, इलस्ट्रेटर की अपडेट अवेलेबल है, so let's update Adobe Illustrator so that आप नए फीचर्स को यूज़ कर सकें अपने प्रोजेक्ट्स के अंदर। एक बात का ख़ास ख्याल रखिएगा, अगर आपने इलस्ट्रेटर को डायरेक्ट लिंक से डाउनलोड किया हुआ है और आप क्रिएटिव क्लाउड से अपना सॉफ्टवेयर, अपना टूल अपडेट कर लेते हैं, so that will create trouble for you, क्योंकि इसको अपडेट करने के बाद अडोबी आपसे कहेगा कि आपने अपना 14 डेज़ का ट्रायल यूज़ कर लिया है इलस्ट्रेटर का, so let's go for the subscription, let's buy the plan. तो उसके बाद फिर वो आपको तंग करेगा कि जब तक आप प्लान परचेज़ नहीं करेंगे आप इलस्ट्रेटर को यूज़ नहीं कर सकते। सो फिर आपको इस आ, मुश्किल से निकलने के लिए दोबारा उस डायरेक्ट लिंक पे जाके वहाँ से इलस्ट्रेटर को आ, 2019 वाले वर्जन में डाउनलोड करना पड़ेगा और उसको यूज़ करना पड़ेगा। सो अगर आप डायरेक्ट लिंक से डाउनलोड कर रहे हैं, सो कभी भी क्रिएटिव क्लाउड में जाके अपने टूल्स को अपडेट ना कीजिएगा, नहीं तो it will create trouble for you. लेकिन अगर आप अडोबी की सब्सक्रिप्शन परचेज़ करके अपने टूल्स को यूज़ कर रहे हैं, सो यहाँ पे हमारे पास बेनिफिट है कि जब भी अडोबी की तरफ से किसी भी सॉफ्टवेयर की अपडेट आती है, so you can update your software और उसके बाद आप उसकी नई अपडेट्स को, नए फीचर्स को अपने प्रोजेक्ट्स में यूज़ कर सकते हैं। सो ये कुछ चीज़ें थीं जो कि मैं आपसे डिस्कस करना चाह रहा था, जो कि इम्पॉर्टेंट थीं। सो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप अडोबी की सब्सक्रिप्शन परचेज़ कर लें या आप अडोबी के जो टूल्स हैं जैसा कि इलस्ट्रेटर एंड फ़ोटोशॉप, ये दोनों टूल्स आपके पास इंस्टॉल हों। प्रेफरेबली इलस्ट्रेटर ये ज़रूर होना चाहिए so that we can get started with it. इसके अलावा अगर आप डायरेक्ट लिंक से डाउनलोड कर रहे हैं तो सेकंड चीज़ जो कि ख़ास ख्याल रखना है कि आपको अडोबी का अकाउंट ज़रूर क्रिएट करना है, because we are going to use that account to maintain our Behance profile, and that is very important in your freelance work and or to get a job in your local market. So thank you so much for your time. मिलते हैं जी नेक्स्ट लेसन में, लेकिन अडोबी इलस्ट्रेटर इंस्टॉल होना चाहिए। So that's it, thank you so much.